Hello everyone, good evening, Radhe Radhe, welcome back to my channel Mrs Bhatia vlogs. कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की ब्लेसिंग से मैं भी बहुत ही अच्छी हूँ। तो अभी हो रहे हैं शाम का टाइम और शाम की दिया बाती दिखा रही हूँ और इसलिए मैंने शाम से ही vlog <laughs> स्टार्ट भी किया था और अभी शाम को ही अपलोड भी हो रही है। तो फटाफट से यहाँ पे दिया बाती कर लेती हूँ और शाम में कपूर की भी आरती करती हूँ। कपूर जलाना बहुत ही अच्छा होता है, जितनी भी नेगेटिविटी है वो निकल जाती है और हमें डेली कपूर की आरती करनी ही चाहिए। तो यहाँ पे फटाफट से मैंने दिया बाती कर ली है, पूरे घर में आरती की दिखा दिया है। Hello everyone, welcome back to my channel Mrs Bhatia vlogs. तो चलो कर लिया है मैंने फाइनली कपड़े चेंज और अभी बज रहे हैं शाम के छः। मैंने वेलकम कर दिया था आपका, फिर भी सोचा कि चलो फिर से कर देती हूँ और जा रही हूँ अब चाय बनाने के लिए। तो डेली मेरे साढ़े पाँच से छः बजे तक मैं दिया बाती हो जाती है। साढ़े पाँच तो आजकल बहुत जल्दी हो जाता है क्योंकि अभी बहुत उजाला उजाला टाइप ही रहता है और ठंड के दिनों में तो पूरा अंधेरा हो जाता था। तो नहा ए, नहाने से बोल रही हूँ, दिया बाती करने से पहले इतने बर्तन धो के गई, किचन क्लीन किया और आज सुबह क्या हुआ था कि दूध गर्म कर रही थी लड्डू गोपाल को पिलाने के लिए, तो वो दूध उफन के गैस पे गिर गया था। तो मुझे पूरा गैस का स्टैंड मैंने धोया है और फेस थोड़ा स्वेलिंग लग रहा होगा क्योंकि सो गई थी दिन में। तो फटाफट से उठ के पहले तो बर्तन क्लीन किया, किचन क्लीन किया, उसके बाद फिर सीधा अब दिया बाती के लिए आ गई हूँ। अब दिखा दिया मतलब हो गया दिया बाती। और बहुत हवा चल रही है दोपहर से, तो वैसे ही है नहीं लेकिन हवा बहुत चल रही है और चिड़िया घुस जाती है मेरे घर के अंदर, हर जगह खुला खुला, इधर बालकनी उधर बालकनी। ये वेंटिलेटर को भी मैंने पैक करके रखा है, उस कमरे का वेंटिलेटर को पैक करके रखा है। फिर यहाँ पे मेन गेट का एंट्रेंस, ये वेंटिलेटर खुला हुआ है, ये देखो ये वाला है ना, ये खुला हुआ है। तो इतने जगह से वेंटिलेटर हैं, दो दो बालकनी है, खिड़की इतने बड़े बड़े, चिड़िया इतनी आराम से घुस जाती है और पूरा तिनका ले लेकर जाती है अपना घोंसला बनाने के लिए। तो बहुत तिनके उसके गिर जाते हैं घर में ही। तो जैसे ही झाड़ू पोछा करती हूँ सुबह और फिर वापस से वो गंदा कर देती है दिन भर में। तो मैंने बोला चलो कोई नहीं, पक्षी है वो भी बेचारे मेहनत कर रहे हैं। तो अभी इतने कपड़े फैले हुए हैं बेड पे, इसे मैं दिन से सोच रही हूँ समेटूंगी समेटूंगी, लेकिन अब चाय वाय पी के समेटूंगी। तो जा रही हूँ पहले चाय बना लेती हूँ। और बाल देखो कितने चंपू जैसे हो जाते हैं दो से तीन दिन में ही। कल करूँगी हेयर वॉश, आज तो थर्सडे था, ये vlog जाएगा फ्राइडे को, आ, हाँ फ्राइडे को ही जाएगा। <laughs> तो आप बने रहो मेरे vlog में। सो, यहाँ पर आ गई हूँ अब बनाने के लिए चाय। तो सबसे पहले स्टैंड लगाया और चाय का बर्तन ले लिया। यहाँ पे कप से ही मैं हमेशा मेजरमेंट करके बनाती हूँ क्योंकि फिर ऐसे ना दूध कम या फिर पानी ज़्यादा हो जाता है तो, और या फिर कभी एक से दो लोगों का बन जाएगा। तो इसलिए ना मैं हमेशा अगर अपने लिए बनाती हूँ तो मेज़रमेंट कर लेती हूँ। अपने लिए क्या, मैं जितने भी लोगों के लिए बनाती हूँ ना तो उस हिसाब से मैं मेज़रमेंट करके ही बनाती हूँ। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे अब चीनी चाय पत्ती ऐड कर दिया है। बहुत लोग ना सिर्फ़ पानी में जैसे चाय पत्ती पहले खौला लेते हैं, अदरक वगैरह डाल के उसके ऊपर से दूध डालते हैं, तो मुझे वो टेस्ट उतनी ख़ास नहीं लगती। मैं हमेशा डायरेक्ट मैं दूध में ही सारा कुछ डाल देती हूँ। यहाँ पे अदरक को भी क्रश कर लूँगी और फटाफट से, और बिना अदरक के चाय तो मुझे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। एक दिन भी मेरे मतलब अदरक नहीं स्किप होते हैं। जब ख़त्म हो गई है तो खैर बात अलग है, जब तक यहाँ चाय बन रही तब तक अपना दूसरा काम निपटा लूँगी। तो यहाँ पे बना रही हूँ गर्मा गर्म रोटियाँ, और रोटियाँ सारी बन चुकी है, लास्ट की एक दो रह गई थी तो मैंने सोचा कि चलो vlog कर लेते हैं कंटिन्यू। और यहाँ पे गैस देखो मैंने बंद कर दिया और यहाँ पे जितना आटा मेरा बचा था वो मैंने रख दिया। और आज सिर्फ मुझे रोटियाँ ही बनानी थी क्योंकि सब्ज़ी मेरे हस्बैंड बाहर से ही लेकर आ रहे थे और घर में सिर्फ बैंगन गोभी यही सब पड़े हुए, तो मैंने बोला कि यार नहीं मन कर रहा है वो सब खाने का, तो उन्होंने बोला कि चलो ठीक है वेज चिल्ली मैं ले आऊँगा, तो मैंने बोला ठीक है। फिर यहाँ पे फटाफट से रोटियों में घी भी लगा ले रही हूँ, साथ ही साथ मैं घी भी लगा के रख देती हूँ। तवा को नीचे कर दिया है, चिमटी को साइड कर दिया है, फटाफट से गैस को भी क्लीन कर लूँगी। उसके बाद आ गए थे हस्बैंड इतना सारा सामान लेकर, डेली का है ये सब, तो वो लेकर आए थे कटहल। बहुत दिन से मन कर रहा था कि मुझे कटहल की सब्ज़ी बनानी है। और यहाँ पे पालक साग, ये मंचूरियन और ये केले और बाकी जो दूध ब्रेड ये सब जो आता है डेली राशन में। और मेरा एक दिन भी ऐसा स्किप नहीं होता है कि आज कुछ सामान नहीं आया। यहाँ पे देखो दूध है, ब्रेड है और धनिया की पत्ती है इतनी सारी। और सभी सामान को एक एक जगह करके अपना जहाँ जगह है उसका वो वहाँ सेट करती जाऊँगी। बास्केट में केले को रख दिया है और धनिया पत्ती को भी अभी फ़िलहाल इसी में रख देती हूँ। कटहल को तो इसी प्लास्टिक में ही बांध के रखूँगी, नहीं तो वो फिर काले पड़ जाएंगे। और यहाँ पे दूध अभी नहीं बॉईल करूँगी क्योंकि दो पतीले में दूध ऑलरेडी रखा हुआ है। यहाँ पे बास्केट देखो इतनी हो गई है फुल, उसे जाके रख दिया है फ्रिज में। और अब यहाँ पे गैस के स्टैंड को अच्छे से साफ़ कर लूँगी। सिर्फ रोटी भी बनाओ ना तो गैस इतना गंदा होता है कि क्या ही बोलूँ, पूरे मतलब आटा आटा हो जाता है। यहाँ पे ये हरी मिर्च थी तो इसे मैं एयर टाइट कंटेनर में रखती हूँ, तो इसे भी इसके जगह पे रख दिया है। तो एक एक करके सारा सामान मैंने सेट कर लिया। मैं बिल्कुल भी ये नहीं मतलब कि कल के भरोसे छोड़ देती हूँ कि चलो कल कर लूँगी, फिर मुझे खुद को ही टेंशन लगा रहता है। उसके बाद यहाँ पे हाँ बाउल में मैं अपना जो मंचूरियन है या फिर वेज चिली जो भी बोलो आप इसे, तो उसे मैं निकाल लेती हूँ। तो अब मैं यहाँ पे दूध गर्म कर रही हूँ, आप देख सकते हो। तो हस्बैंड ने बोला कि चलो खाना खा लेते हैं, तो फिर यहाँ पे मैं बाउल में निकाल ले रही हूँ और बहुत ही यम्मी लगती है। और जैसे कभी तीखा चटपटा खाने का मन हो तो मैं हमेशा यही मंगवा लेती हूँ। उसके बाद अब मैं मिल रही हूँ आपसे नेक्स्ट डे। तो मॉर्निंग होते साथ हमारा काम हो जाता है स्टार्ट। तो फटाफट से यहाँ अपने कामों में लग गई हूँ, सिर्फ झाड़ू लगाया है, उसके बाद आ गई हूँ बेड को ठीक करने के लिए। तो मुझे आज बेडशीट चेंज करनी थी क्योंकि आज है महाशिवरात्रि और ये vlog शिवरात्रि के दिन ही जाने वाला है। तो आप सभी को महाशिवरात्रि के हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। तो मैंने एक दिन पहले मतलब कल रात में ही बालों में पूरा ऑयल लगा लिया था कि मुझे आज शैम्पू करना है, और इसलिए मैंने इस तरीके से गुथ करके चोटी बनाई हुई है। और आज हेयर वॉश करना है, इसी वजह से दोनों कमरों की बेडशीट भी चेंज करूँगी। तो आपको पता ही है मैं बेड के बॉक्स में हमेशा बेडशीट रखती हूँ। यहाँ पे निकाल लिया है दो बेडशीट दोनों कमरों के लिए, एक यहाँ बिछाऊँगी एक वहाँ बिछाऊँगी। उसके बाद विंडो को ओपन कर देती हूँ क्योंकि कमरा बड़ा अंधेरा अंधेरा सा लगता है यार अगर विंडो बंद रहते हैं तो। और थोड़ा सा खोल दो तो इतनी अच्छी रोशनी आने लगती है ना, फिर लाइट की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो फटाफट से आ, मैंने अपना काम स्टार्ट कर दिया है और मुझे आ, मैंने सोचा था कि ब्लैंकेट के कवर को भी हटा देती हूँ, फिर याद आया कि यार अभी लास्ट जब धोया था मैंने ज़्यादा दिन हुए नहीं है, तो अभी फिर रहने देती हूँ और फिर बहुत ज़्यादा काम बढ़ जाता है, फिर उसको लगाना एक बहुत बड़ा हेडेक हो जाता है मेरे लिए। तो यहाँ पे आप फटाफट से पिलो कवर्स को भी कर दूँगी चेंज। बेडशीट वगैरह बिछाने के बाद कितनी अच्छी से हो जाती है। और ये बेडशीट मेरी चार साढ़े चार साल पुरानी है, बहुत ही अच्छी है, मतलब बहुत मशीन में वॉश करती हूँ कंटिन्यू, फिर भी मतलब कहीं से कुछ भी नहीं हुई है, बहुत अच्छी चल रही है अभी तक। उसके बाद जी अब आ जाऊँगी दूसरे कमरे में। यहाँ पे इस बेड पे तो अलग ही खलारा मचा हुआ <laughs> रहता है, मैं क्या ही बोलूँ, मतलब इतने सारे कपड़े पड़े रहते हैं ना, तो जितने कपड़े धोने के थे मैंने रख दिए नीचे और जितने कपड़े नहीं धोने के थे वो साइड रख दिया है। और यहाँ पे बेडशीट को भी साइड अभी रख दूँगी। बीन बैग को उठाकर इसलिए बेड पे रख देती हूँ ना क्योंकि सुबह झाड़ू लगाती हूँ तो सारा कुछ मैं नीचे से भी क्लीन करके रख देती हूँ ऊपर, ताकि नीचे मुझे ईजी पड़े कारपेट वगैरह सब कुछ झाड़ कर, इसीलिए। तो जब भी बेडशीट चेंज करती हूँ ऊपर का छज्जा वाला रैक जो है वो भी मैं क्लीन कर लेती हूँ इसी तरीके से चढ़ के, आप देख सकते हो। तो उस कमरे का मैं करना भूल गई, तो मैंने सोचा कि चलो किसी और दिन कर लेंगे। और यहाँ पे फटाफट से बेडशीट को बिछा लेती हूँ। और ये मैट का जो ये प्लास्टिक कवर लगा हुआ है ना वो बीच से फट गया है और मैं इसे इसीलिए नहीं हटाती हूँ ना कि कहीं जैसे बाई चांस कभी शिफ्टिंग वगैरह करनी पड़े तो वो बहुत प्रोटेक्ट करता है, ऐसे बहुत गंदी हो जाती है। और उस बड़े वाले किंग साइज़ का जो है उस कमरे का, उसका तो खैर कब का ही हट गया है, तो इसीलिए मैंने उस पर कवर चढ़ा दिया है ताकि डस्ट वगैरह ना बैठे। अब यहाँ मैं आपको हल्की सी स्माइल देते हुए अपना काम भी करती जा रही हूँ। फटाफट से पिलो कवर यहाँ भी चेंज कर दिया है। अब जी यहाँ पे देखो इतने सारे कपड़े पड़े हुए हैं, तो क्या क्या धोने के मैंने सारे ही उठा के धोने में डाल दिए। मेरा तो दिमाग ख़राब हो गया यार, एक दूसरे में फिर एक साथ इकट्ठे करके रख दो ना तो लगता है कि यार सारा ही धो दूँ। फिर कूलर के ऊपर इतने सारे सामान मेरे हस्बैंड रख के जाते हैं, कभी कंघी है तो क्या है तो क्या है, पानी का बॉटल है, अपनी जगह पे वो रखते नहीं, जहाँ से कुछ भी उठाएंगे और कहीं और रख देंगे, तो फिर ऐसा हो जाता है। तो फिर मैं सारा चीज़ें सेट करती हुई जाती हूँ। यहाँ पर अब कपड़ों को रख दिया है धोने के लिए, मशीन लगाऊँगी बाद में। और आ गई हूँ किचन में बर्तन वगैरह धोने के लिए। बर्तन ज़्यादा नहीं थे, सिर्फ चाय और दूध के ही बर्तन थे, तो फटाफट से मैं उसे भी वॉश कर ले रही हूँ। स्लैब को क्लीन कर लिया था और फटाफट से जितने बर्तन हैं वो भी क्लीन कर लूँगी। और इधर जब तक मैं अपना काम कर रही हूँ तब तक मैंने जो वॉशरूम वाला जो वॉश बेसिन है ना उसमें हार्पिक डाल के छोड़ दिया था ताकि वो थोड़ा सा वो हो जाए वैसा कि उसको रगड़ने में इजी पड़े। काफ़ी दिन हो गए थे उसे धोए हुए, तो इसलिए मैंने उधर हार्पिक डाल के छोड़ दिया है। अब इधर बर्तन वगैरह वॉश करके डस्टिंग वगैरह सारा कुछ मैंने कर लिया। उसके बाद आई हूँ बर्तन धोने के लिए। बहुत सारी चीज़ें हम लोग शूट नहीं कर पाते हैं, हर जगह कैमरा एडजस्ट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और एक तो मतलब इतना लेट हो जाता है कैमरा सेट करने में मतलब जो काम हमें पाँच से दस मिनट लगेंगे उसमें बीस मिनट लग जाते हैं कैमरा वगैरह के चक्कर में। लेकिन क्या ही करूँ, अब vlog भी डालना ज़रूरी है कि चलो चैनल ग्रो हो तो फिर सब्र का फल कहते हैं ना, मीठा होता है, बस इसी उम्मीद में हूँ और बस आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए। तो यहाँ पे देखो मैंने हार्पिक डाल के छोड़ दिया था, अब थोड़ा सा सर्फ ऐड करके एक ये बर्तन धोने वाला जूना है, इसे मैं वॉशरूम में ही रखती हूँ। ऐसा नहीं कि बर्तन धोने वाले से मैं इधर कर भी रही हूँ उधर भी धो रही हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, वॉशरूम में अलग रखा हुआ मैंने। यहाँ पे पूरा अच्छे से वॉश बेसिन को, नल को पूरे अच्छे तरीके से रगड़ दूँगी और इससे काफ़ी अच्छे से साफ़ भी हो जाता है। और जिस दिन ये सब मैं तभी करती हूँ जिस दिन मुझे बाल वगैरह धोना रहता है, नहीं तो फिर ऐसे मुझे सही नहीं लगता, तो इसीलिए फटाफट से कर ले रही हूँ। थोड़ा सा ना रगड़ना ज़्यादा पड़ गया था तो फिर मैंने फिर से वापस से हार्पिक डाला और जूने पे भी फिर से हार्पिक डाला और अच्छे से पूरा रगड़ दिया तो पूरी चमक सी गई। एक तो ये ब्राउन कलर का है ना तो मुझे बड़ा रगड़ना पड़ जाता है, क्या ही बोलूँ। वाइट रहती तो खैर वो और ज़्यादा गंदी दिखती, तो इसमें थोड़ी कम दिखती है, लेकिन हाँ फिर भी मैं सात आठ दिनों में, हफ्ते में जब भी शैम्पू करना रहता है मैं इसे क्लीन करती रहती हूँ। एक एक चीज़ आप करते रहोगे ना तो आपके ऊपर ही ज़्यादा लोड, ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ेगा और एक एक करके सारी चीज़ें क्लीन भी होती जाएंगी। उसके बाद लास्ट में मैंने गीले कपड़े से पूरे टाइल्स को भी आजू बाजू में पोंछ दिया है और नल वगैरह को, बेसिन को, हर चीज़ को अच्छे से पोंछ दूंगी ताकि जैसे पानी का दाग वगैरह ना रहे। उसके बाद अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसके बाद जो लास्ट काम रहेगा वो मेरा पोछा लगाने का रहेगा और ये कपड़े को डाल दूँगी धोने में, वॉशरूम में रख दूँगी। यहाँ से सारा कुछ क्लीन करके वॉश बेसिन को नीचे की तरफ से भी पूरा पोछा है मैंने, ऐसा एक भी जगह नहीं है ना जहाँ नहीं पोछा होगा। अब ऊपर ऊपर का काम हो गया तो अब बस नीचे बस पोछा लगाना रह जाएगा। तो फटाफट से आ गई हूँ पोछा लेकर और बैल्कनी से स्टार्ट किया है। और अभी मेरे प्लांट्स देखो हल्के से बड़े बड़े लग रहे हैं ना आपको, सभी थोड़े थोड़े करके ग्रो हो रहे हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। और इतने दिनों से ग्रो हो नहीं रहे तो मुझे लगा था इसकी ग्रोथ ही रुक गई थी कि यार सभी प्लांट्स ग्रो नहीं हो रहे थे, और अभी सभी में मतलब एक दो एक दो इंच करके बढ़े हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। और कुछ कुछ प्लांट जैसे सीजनल होते हैं ना तो वो सीज़न के अकॉर्डिंग ही ग्रो होते हैं, इसीलिए शायद अभी हो रहे हों मे बी। और धूप देखो कितनी तेज़ है, बहुत ज़्यादा धूप है। और अभी शायद नौ साढ़े नौ या फिर दस बजे का टाइम हो रहा होगा, हाँ दस बजे का टाइम हो रहा होगा। सो फाइनली बैल्कनी से पोछा लगाते हुए आ गई हूँ हॉल एरिया में। अब यहाँ से सीधा जाऊँगी वॉशरूम और सीधा मिलूँगी आपसे नहा वहा कर।
तो फाइनली आ गई हूँ नहा वहा कर और बज गए हैं पौने ग्यारह। और अभी हेयर वॉश करके नहाने में मुझे लगता है कि पैंतालीस मिनट मुझे लग गए यार, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है हेयर वॉश करने के टाइम, क्योंकि बाथरूम वगैरह भी क्लीन करना रहता है। और जैसा कि आपने देखा वॉश बेसिन वगैरह सब कुछ क्लीन किया, ये सारा कुछ मैं हेयर वॉश डे के दिन ही करती हूँ, जो भी बेसिन वॉशरूम जो भी क्लीन करना रहता है। तो अब जा रही हूँ फटाफट से पूजा करने, बहुत ज़्यादा लेट हो रही हो रहा है मुझे।
और आज है महाशिवरात्रि, तो आप सभी को महाशिवरात्रि के हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो मैंने सोचा कि आज थोड़ा सुबह जल्दी उठूँगी और फटाफट से सारा काम कर लूँगी, लेकिन उठ तो गई थी टाइम से, लेकिन काम इतने सारे हो जाते हैं सुबह सुबह कि क्या ही बोलूँ। तो फटाफट जा रही हूँ, पहले घर में पूजा कर लेती हूँ और होगा तो शायद मैं मंदिर जाऊँगी, क्योंकि हस्बैंड चले गए हैं ड्यूटी और उन्होंने कहा कि उनकी मीटिंग रहती है सुबह में। उन्होंने कहा कि मीटिंग अटेंड करके अगर होगा तो मैं आ जाऊँगा, तो फिर साथ में चलेंगे मंदिर। तो अगर वो आ जाते हैं तो फिर मैं जाऊँगी और नहीं आते हैं तो फिर <laughs> कोई ठीक नहीं है काम का। और जा रही हूँ न, फटाफट से पहले घर में पूजा कर लेती हूँ, पाठ वाठ सब कुछ हो जाएगा। और हवा इतनी तेज़ चल रही है कि मैं क्या ही बोलूँ, मतलब वॉशरूम में नहा रही हूँ और वो जो बालकनी की गेट है ना अपने आप खुल रही है, बंद हो रही है, और मैं अंदर से कुंडी लगा कर जाना भूल गई थी, मैंने बस ऐसे ही गेट सटा दिया था और वो बस खुल रही है बंद हो रही है ज़ोर ज़ोर से, एकदम इतनी तेज़ हवा चल रही है। और ठंड भी आज है हल्की, मतलब हवा की वजह से लग रही है, और लेकिन धूप बहुत ज़्यादा तेज़ है, बहुत ज़्यादा। आपने देखा होगा मैं जब मैं पोछा लगा रही थी उस टाइम। तो चलो इस vlog को फाइनली अब करती हूँ एंड, बहुत ज़्यादा लंबा ना करते हुए जा रही हूँ फटाफट से पहले पूजा वूजा कर लेती हूँ। पूजा में भी मुझे आधा घंटा भी लग जाएगा, फिर मुझे रेडी भी होना है। तो इस vlog को यहीं पे एंड करती हूँ। अभी मंदिर अगर जाऊँगी तो वो vlog आपको नेक्स्ट vlog में देखने के लिए मिलेगा। तो तब तक के लिए take care, tata, bye bye, love yourself always. और vlog थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो वो एक लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो, और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट vlog में किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।